सुप्रभात बच्चों, आज हम सभी हिंदी व्याकरण में अध्याय ग्यारह, जिसका नाम है मुहावरे। मुहावरे लिखेंगे और समझेंगे। सबसे पहले हम जानते हैं मुहावरे किसे कहते हैं। मुहावरा, ऐसा वाक्यांश जो सामान्य अर्थ का बोध ना कराकर किसी विशेष अर्थ का बोध कराता है, मुहावरा कहलाता है। मतलब ऐसे वाक्यांश वाक्यांश होते हैं छोटे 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 शब्दों के छोटे छोटे टुकड़े और जो मतलब कहनों को छोटे होते हैं, लेकिन जब अगर हम उन्हें एक्सप्लेन करते हैं तो उनका अर्थ बहुत ज़्यादा निकलता है। तो ऐसे वाक्यांश जो सामान्य अर्थ को अपना जो उनका अर्थ है वो अर्थ छोड़कर बहुत ज़्यादा विशेष अर्थ उनका निकले, वो हमारे मुहावरे कहलाते हैं। फर्स्ट हमारा है प्राण सूखना। अब प्राण सूखना का अगर हम वैसे देखें तो सामान्य अर्थ देखें तो प्राण प्राण जिसके सूख गए, लेकिन इसका यहाँ पर अर्थ ये नहीं होगा, ये मुहावरा है, इसका अर्थ निकलेगा, प्राण सूखना का अर्थ होगा डर जाना या भयभीत हो जाना। इसका प्रयोग करेंगे, शेर को सामने देखकर रवि के प्राण सूख गए, मतलब वह बहुत, जैसे ही शेर सामने आया तो क्या कि वह बहुत ही ज़्यादा डर गया। नेक्स्ट हमारा आँख का तारा। आँख का तारा का अर्थ होता है बहुत प्यारा। इसका प्रयोग बनाएँगे, अमन अपने माता पिता की आँखों का तारा है, मतलब अमन अपनी माता पिता के लिए बहुत ही प्यारा है। तीसरा, पानी पानी होना। पानी पानी होना का अर्थ होता है बहुत शर्मिंदा, बहुत शर्मिंदा होना। प्रयोग, झूठ पकड़े जाने पर मदन पानी पानी हो गया। नेक्स्ट हमारा है पीठ थपथपाना। पीठ थपथपाना का अर्थ होता है शाबाशी देना, किसी को प्रोत्साहन, किसी ने कोई काम किया तो उसके लिए प्रोत्साहित करना। प्रयोग, गरीब व्यक्ति की सहायता करने पर पिताजी ने मनीष की पीठ थपथपाई। फाइव, किताबी कीड़ा होना। किताबी कीड़ा का मतलब है, अब ये नहीं किताबी कीड़े का मतलब लगा कि कोई ऐसा कीड़ा है जो किताब में लग जाता है, ये इस यहाँ पर इसका अर्थ ये नहीं निकलेगा, इसका अर्थ निकलेगा बहुत पढ़ने वाला, जो बहुत दिन रात लगातार पढ़ता रहता है उसे क्या कहते हैं हम, किताबी कीड़ा। प्रयोग, रेखा एकदम किताबी कीड़ा है। अंतिम, हाथ बटाना। हाथ बटाना का अर्थ होगा मदद करना या किसी की सहायता करना। प्रयोग, सुरभि घर के कामों में अपनी माँ का हाथ बटाती है, अर्थात अपनी माँ की सहायता करती है। आप चाहें तो अपने शब्दों में भी अगर आपको कोई वाक्य प्रयोग आ रहा है तो उस तरह से भी कर सकते हैं। धन्यवाद।